Hello guys, welcome to Krishi crochet channel. तो आज मैं आप लोगों को कॉटन की कपड़ा से 5 और 6 नंबर लड्डू गोपाल के लिए बहुत ही सुंदर सा ड्रेस बना के दिखाऊंगी। देखिए 1 2 3 4, 4 लेयर दिया हुआ है इसमें और इसे बनाना बहुत ही आसान है, कोई भी इसे बना सकता है। इसे हाथ में भी आप बना सकते हो, सुई धागा से सिल के किसी की हेल्प लेके बना सकते हो। इसे बनाना बहुत ही आसान है। और मेरा चैनल में और भी बहुत सारा लड्डू गोपाल का ड्रेस है, चैनल में जाएंगे तो वीडियो मिल जाएगी। वीडियो का लिंक मैं आई बटन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए ये अस्तर की फैब्रिक है, इसे मैंने गोल करके काट लिया इस तरह से। अगर कार्टून होगा तो आपके पास ठीक है, अगर नहीं होगा तो कोई भी प्लेट आप डाल के इस तरह से आप मार्जिन कर लीजिए और उसके बाद कैंची से काट लीजिए। तो इसी तरह से मैंने काट लिया। ये है प्योर कॉटन का फैब्रिक है, तो इसके ऊपर इस तरह से हम रखेंगे और सिल लेंगे। तो मैं सिल लेती हूँ। तो देखिए मैंने पूरा गोल करके यहाँ पे सिल लिया। सिलने के बाद यहाँ पे आप कट कर देंगे। तो देखिए मैंने गोल करके इसे काट लिया। काटने के बाद देखिए अब चाहे तो एक बार आयरन भी लगा सकते हो। यहाँ पे हम फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ पे गोल करके हम काट लेंगे। गोल करके काटने के बाद यहाँ से भी एक बार, इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से सिल लगाएंगे और यहाँ से होते हुए इस तरह से एक बार सिल देंगे यहाँ पे। तो देखिए मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिल लिया, ठीक है। तो देखिए इस टाइप का जोड़ी आपको मिल जाएगा। ये टिश्यू रिबन है, मार्केट में इजीली मिल जाएगी। तो ये लेंगे हम, यहाँ से लेके इस तरह से हम फोल्ड करके यहाँ पे हम सिल लेंगे। तो मैं सिल लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने टिश्यू रिबन लगा लिया और यहाँ पे मैं डोरी के लिए छोड़ दिया, मैं बाद में यहाँ पे डोरी लगा दूंगी। तो ये पीसेस तो रेडी हो गई। ये देखिए ये भी प्योर कॉटन है। तो इसका मैं चौड़ाई आपको दिखा दूँ, देखिए 1.5 इंच और लंबाई, तो देखिए लंबाई बहुत ही लंबा मैंने रखा। अगर एक्स्ट्रा मैंने इसलिए रखा ताकि छोटा होगा, ज़्यादा एक्स्ट्रा हो जाएगा तो मैं कट करके फेंक दूंगी, तो इसीलिए मैंने लंबा रखा। तो और ये भी पीसेस देखिए मैंने सेम 1.5 इंच का मैंने काट लिया। काटने के बाद देखिए यहाँ पे एक साइड मैंने फोल्ड करके सिल लिया। ये वाला जो पीस है इसमें भी हम एक साइड फोल्ड करके सिल लेंगे पूरा। और ये जो पीस है इसके ऊपर हम लेस लगा लेंगे इस तरह से, थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखेंगे और पीछे की तरफ इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे। तो देखिए मैंने पीस रेडी कर लिया और येलो वाला भी रेडी कर लेंगे। अब क्या करेंगे, ये जो हमारा बेस है इसमें हम इस तरह से प्लेट बनाएंगे और यहाँ से हम धीरे धीरे करके एक एक प्लेट बनाते जाएंगे इस तरह से और गोल गोल करके हम सिल लेंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आपको ध्यान रखना है इस साइड आपका छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। ये जो ये है ना लेस है ना, तो बराबर होना चाहिए आपको। तो देखिए मैंने लगा लिया। कि लगा लेने के बाद देखिए ये वाला भी कपड़ा मैंने रेडी कर लिया, ठीक है। सेम इसी तरह से हम यहाँ पे लगा लेंगे।
बस आपको ध्यान रखना है ये जो सिलाई है सिलाई की ऊपर से नहीं आना है, सिलाई ढक जाना चाहिए, ठीक है। इसी के हिसाब से हम प्लेट लगा लेंगे। तो देखिए मैंने घेरा में ये प्लेट मैंने डाल दिया और लास्ट में जो ये मैंने डाला, जब ये सब बनाएंगे ना तो थोड़ा सा बच जाएगा, उसी में ये काम चल जाएगी, ठीक है। तो 1 2 3 4, 4 लेयर मैंने डाला। डालने के बाद देखिए और डोरी के लिए इस तरह से रखेंगे लेस को और थोड़ा सा बांधने के लिए और यहाँ पे सिल लेंगे। तो देखिए मैंने डोरी डाल लिया। देखिए बांधने के लिए मैंने थोड़ा सा बड़ा करके काट दिया। अब बनाएंगे चोली। चोली के लिए जो कपड़ा मैंने लिया इसका लेंथ आपको दिखा देती हूँ। देखिए 10 इंच है और चौड़ाई इसका 1.5 इंच है। देखिए सबसे पहले हम थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे लेस लगाएंगे। तो लगा लेती हूँ लेस। तो देखिए मैंने लगा लिया। अब इस साइड भी लगा लेंगे, इस साइड में भी थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड करेंगे और लेस लगा लेंगे। तो मैं पूरा लगा लेती हूँ। तो देखिए मैंने लेस लगा लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो लेस है जैसे कि मैंने स्कर्ट में लगाया घेरा में, तो यहाँ पे इस तरह से रख के सिल लेंगे पूरा, ठीक है। इस तरह से रखेंगे और सिल लेंगे। तो देखिए मैंने पूरा लेस लगा लिया। तो आप चाहो तो यहाँ पे इस तरह से जोड़ के पीछे की तरफ से आप सिल भी सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये चोली मैंने इसलिए अलग रखा ताकि बहुत सारा स्टाइल में हम लड्डू गोपाल को पहना सकते हैं। यहाँ पे रख के आप इसके ऊपर से सिल। I hope मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।